जैसे दूसरे सॉफ्टवेयर पर जब आप काम करते हो तो वहाँ पर आपको कंट्रोल जेड प्रेस करना होता है। कंट्रोल जेड का मतलब अंडू करना होता है। तो हम यहाँ अंडू नहीं करेंगे, हम उसकी हिस्ट्री को एक तरह से अंडू कर रहे होंगे या बैक कर रहे होंगे, बैक में जा रहे होंगे। तो ऐसा एक बार आप प्रैक्टिकल करके देखेंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। डॉक्यूमेंट में जाना है आपको और यहाँ से एक नया डॉक्यूमेंट क्लिक करना है। हमें ये सेव नहीं करना है, नो कर देना है। आप लाइट बॉक्स से, ये रहा लाइट बॉक्स, यहाँ से आप जो प्रोजेक्ट है इस विंडो पे, मेनू पे जाएंगे। यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें बनी बनाई ऑलरेडी पड़ी हुई हैं। हम यहाँ से आ, किसी भी ऑब्जेक्ट को क्लिक कर सकते हैं। लेट्स की ये जो डॉगी है इसको हम क्लिक करेंगे। आपको डबल क्लिक करना होगा इसको एक्टिवेट करने के लिए, तो ये आपके व्यू पोर्ट पर आ जाएगा। अभी इसको जूम कर सकते हैं, जूम इन जूम आउट करके यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए इसमें कुछ हम चेंजेस करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि इसमें कुछ चेंज करें, तो हम इसमें कुछ ब्रश करना चाहते हैं। देखिए क्लिक किया और कुछ ब्रशिंग करना चाहते हैं यहाँ से, ये थोड़ा सा ये ये यहाँ पर और कुछ ब्रश कर देते हैं। दिस वन इज़ यहाँ पर थोड़ा सा ये छोटे छोटे स्ट्रोक में हमने ये ब्रश चलाया, इसके पैर टेढ़े मेढ़े से हो रहे हैं, यहाँ पर भी ब्रश चला लेते हैं थोड़ा सा इस जगह पर। एंड <clears throat> थोड़ा सा इसका जो बैक पोर्शन है हिप के पास में, यहाँ पर भी ब्रशिंग कर लेते हैं। एंड थोड़ा सा इसके माउथ के पास में ये ब्रश कर लेते हैं। तो आप देखोगे जितने भी हम स्ट्रोक चला रहे हैं, जो भी ब्रश इसमें चल रहा है, आप ऊपर ये स्लाइडर देख रहे हो, यहाँ पर ये स्लाइडर यहाँ से स्टार्टिंग में यहाँ पर होता है और धीरे धीरे वन वन स्टेप करके आगे बढ़ रहा है। आप इस स्लाइडर की तरफ देखना, एक स्ट्रोक हम कर रहे हैं यहाँ पर और जैसे ही छोड़ते हैं वो स्लाइडर एक स्टेप आगे बढ़ गया, फिर से एक स्टेप। जितने भी स्ट्रोक आप यहाँ पर कर रहे हो, जो भी कुछ काम कर रहे हो इसके साथ में, वो जो स्लाइडर है वो आगे बढ़ता जा रहा है। अब देखिए स्लाइडर छोटा होता जा रहा है, जैसे जैसे यहाँ पर स्पेस कम हो रहा है स्लाइडर और भी छोटा होता जा रहा है। तो हम इसमें थोड़े से और स्ट्रोक ऐड कर लेते हैं, जस्ट कि ये देखिए हमने और भी स्ट्रोक ऐड किए, ये तो और ये छोटा छोटा हो गया, बहुत ही स्मॉल हो गया। अब आपको ये ऑब्जेक्ट जो बनाया है, एनी टाइम आपको लगता है इस ऑब्जेक्ट में आपको नहीं नहीं सही नहीं लग रहा है, तो बिल्कुल स्टार्टिंग में जाना है या किसी बैक स्टेज पे जाना है, तो आप इस स्लाइडर को यूज़ करेंगे, ये आपकी हेल्प करेगा। ये एक्चुअली में क्या होता है, ये एक हिस्ट्री ऐड करता चला जाता है बिल्कुल से स्टार्टिंग से लेके एंड तक। और इसको हम जब क्लिक करके थोड़ा सा बैक लेंगे, देखिए एक एक स्टेप आपको पीछे आ रहा है, जहाँ पर जो भी स्ट्रोक आपने डाला होगा ये उस स्ट्रोक को अंडू करता जा रहा है। तो इसको हिस्ट्री कहते हैं, ये हिस्ट्री स्लाइडर होता है। आप बिल्कुल स्टार्ट में आ गया है, अब देखिए बिल्कुल ये नॉर्मल हो गया जैसा मॉडल हमने लिया था। एनी टाइम आप इसको चेंज कर सकते हो, थोड़ा सा आगे लेके आएंगे। आपको किसी भी टाइम पे यहाँ पर इधर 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 जो भी ऑब्जेक्ट जहाँ पर भी मॉडिफिकेशन चाहिए वहाँ पर आप स्लाइडर को छोड़ सकते हो। तो लेट्स की यहाँ से यहाँ तक हमने इसमें मॉडिफिकेशन किया, ये डिफ़ॉल्ट हमारा ऑब्जेक्ट था और यहाँ तक हमने बहुत सारे स्ट्रोक लगाए, यहाँ पर जो भी चेंजेस किए हैं। हम चाहते हैं कि ये स्लाइडर आई थिंक कि यहाँ पर बेटर था, यहाँ पर इस जगह इतना हमें आउटपुट में चाहिए था, चाहिए ही चाहिए था। तो अब क्या करें, अब अगर आप यहाँ पर क्लिक करते हैं, ये स्ट्रोक, नया स्ट्रोक डालते हैं, तो अब एक मैसेज आ रहा है आपके पास में। क्या मैसेज आ रहा है? The current active undo history is not the latest one. ये कह रहा है कि जो आपने चेंजेस किया है उसके आगे भी एक हिस्ट्री है। तो ये कह रहा है storing this action to do undo history will remove 29 undo history entries. ये कह रहा है इसके बाद में आपने जो मॉडिफिकेशन, ये 29 स्ट्रोक या 29 टाइम्स आपने मॉडिफिकेशन किए हैं, अगर आप यहाँ पर कोई ब्रश चला देते हैं तो फिर ये 29 जो आगे के स्टेप है ये ख़त्म हो जाएंगे। तो हम बोलेंगे हाँ ठीक है ख़त्म कर दो। तो जैसे ही आपने क्लिक कर दिया तो आप देखोगे ये बड़ा सा स्लाइडर आ गया। अब इसके आगे नहीं जा सकते, पीछे जा सकते हैं यहाँ पर। चलिए हम एक दूसरा ऑब्जेक्ट यहाँ पर ऐड करते हैं। तो ऐड करने के लिए हमें सब टूल में जाना होता है। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है अपेंड का, कोई भी ऑप्शन आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो। ये स्फीयर हम ऐड कर रहे हैं और इस स्फीयर पे थोड़ा सा काम कर लेते हैं। यहाँ से स्फीयर सिलेक्ट करते हैं और आर प्रेस करते हैं या फिर यहाँ से रोटेशन सॉरी स्केल टूल लेते हैं, थोड़ा सा साइज छोटा, और इसको यहाँ पर कहीं रखते हैं, इसके बैक एंड पे या फिर इसके हिप में लगाते हैं यहाँ पर इस जगह। अब ये ऑब्जेक्ट हमारा अलग है और ये ऑब्जेक्ट अलग है। आप यहाँ से देख सकते हो दो लेयर बनी हुई हैं। तो अब हम ये स्फीयर वाले लेयर पे हम काम करना चाहते हैं, इस लेयर पे। तो इस लेयर को हम जरा देखिए, यहाँ इसका स्लाइडर यहाँ पर आया हुआ, ये देखिए, ये इसके साथ भी हिस्ट्री ऐड होती जा रही है, देखिए ये एनी टाइम ये। अब इसमें कुछ चेंज करना है तो चलते हैं ब्रश में हम कुछ काम करना चाहते हैं। तो नॉर्मल ब्रश जो हमारा होता है स्टैंडर्ड ब्रश, हम उससे यहाँ पर कुछ करना चाहते हैं। लेट्स कि हमने ये कुछ ब्रश चला दिया, एक स्ट्रोक ये लगा दिया, देखिए स्लाइडर आगे बढ़ रहा है, एक स्ट्रोक और लगा दिया, इधर एक स्ट्रोक और लगाया, फिर एक स्ट्रोक लगाया। अब देखिए आपका ZBrush क्या करता है, अलग-अलग ऑब्जेक्ट की अलग-अलग हिस्ट्री साथ में रखता है। तो ये क्योंकि अभी करंट हमारा ऑब्जेक्ट ये वाला सिलेक्टेड है, कौन सा, स्फीयर, तो ये जो स्लाइडर चल रहा है ना, ये इसकी हिस्ट्री लेकर के चल रहा है। तो अब इसमें स्लाइडर में अगर आप बैक में जाओगे तो ये इसकी हिस्ट्री को ही वापस से अंडू कर रहा है। अगर आपने लेयर चेंज कर दी तो इसके पास जो हिस्ट्री है आप उसमें जा सकते हो। देखिए जो भी हिस्ट्री पे हमने काम किया, जितना भी काम किया था। अगर इसमें और भी काम करना है, जस्ट कि यहाँ पर भी एक स्ट्रोक बढ़ा रहे हैं, ये देखिए ये कुछ स्ट्रोक ऐसे बढ़ा रहे हैं, ये देखिए, तो ये बढ़ते जा रहे हैं। अब इसकी हिस्ट्री बढ़ती जा रही है, आप यहाँ से माइनस में भी जा सकते हो एनी टाइम, कभी भी। आप स्फीयर लेकर आते हैं, इसकी हिस्ट्री देखिए यहाँ तक है, एनी टाइम आप, आप यहाँ पर जा कर के फिर से कुछ काम करना चाहते हैं, लेट्स कि हम इसमें स्केल करना चाहते हैं, थोड़ा सा स्केल हो जाइए, तो देखिए ये हिस्ट्री में ऐड हो गया यहाँ पर। अब ये हिस्ट्री से बैक करेंगे, देखिए ये इस टाइप से ये। तो इस तरह से आपका history पैनल काम करता है ये। तो आई I am sure कि आप समझ गए होंगे कि किस तरह से history काम करता है। आप किसी भी ऑब्जेक्ट को और अपेंड करा सकते हैं। लेट्स की यहाँ पर एक टॉरस लेते हैं, ये एक तीसरा ऑब्जेक्ट है, इसकी भी history अपनी history बनेगी। आप इसमें कुछ भी चेंजेस करते हैं, लेट्स की यहाँ पर हमने inflate brush यूज़ किया, साइज थोड़ा बड़ा करके इसमें कुछ इन्फ्लेशन डालते हैं। एक ये देखिए इस, ये इस, जो स्लाइडर ये बढ़ने लगा आगे आगे, क्योंकि अब इसमें history बढ़ने लगी। जो भी आप इसमें मॉडिफिकेशन करते जाएंगे अपने आप से ही उसकी history में बढ़ता चला जाएगा। ये अब आपके पास कंट्रोल है कि आप लगता है कि नहीं ये बहुत ज़्यादा हो गया, हमको यहीं ये इस स्टेप तक ही चाहिए था, तो history को आप बैक करिए, एक और दो, ये ख़त्म हो गया, आपका ये ऑब्जेक्ट आ गया आपके पास में। तो इस तरह से history स्लाइडर क्या होता है आपने देखा। तो जितने भी ऑब्जेक्ट होंगे, जितना भी आप उस पर मॉडिफिकेशन वर्क करोगे स्ट्रोक बाय स्ट्रोक, वो उसकी history में ऐड होता चला जाएगा। History स्लाइडर से आप एनी टाइम उसके उस शेप को गेट कर सकते हैं और काम कर सकते हैं। तो I think I am sure कि आपने history को बहुत अच्छे से समझ लिया। इससे आपकी modelling में काफ़ी सारा बेनिफिट मिलेगा, जिससे आपको कॉन्फिडेंस भी आएगा। आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं अगले लेसन में नए टॉपिक के साथ में, तब तक थैंक यू।